आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे चैनल में। कैसे हैं आप? मैं तो ठीक हूँ, आशा करती हूँ आप सब लोग भी ठीक होंगे। आज की जो डिज़ाइन है बहुत प्यारी सी है और बहुत ही सिंपल सी है। मैंने इस तरह का कलर कॉम्बिनेशन लिया है, आप कोई भी अपनी पसंद का ले सकते हैं। चलिए चलते हैं अपने डिज़ाइन की तरफ। ये देखिएगा, इसमें मैंने बॉर्डर बना लिया है। बॉर्डर के बाद उल्टी रो बना के कंप्लीट करी है। ये सीधी साइड है और यहीं से मैं अपना सेकंड कलर यूज करूँगी। आपको पहले ही बता देती हूँ, सेकंड कलर इसमें कम यूज होगा, मेन कलर इसमें फर्स्ट ही रहेगा। उसी के हिसाब से आप अपना ऊल खरीदना, ठीक है। एक फंदा इसमें एक्स्ट्रा है मेरा, लेकिन ये वाला फंदा मैं ऐसे ही उतार लूँगी, ठीक है। ये वाला डिजाइन का रहेगा। धागा अपनी तरफ लेके आएंगे, ये देखिएगा यहाँ इस तरीके से, इसको यहाँ पे हम स्लिप करेंगे, पीछे लेके जाएंगे, सॉरी सॉरी दो फंदे इसमें उल्टे बनाएंगे, एक और ये दो। इस वाले फंदे को यहाँ पे स्लिप करेंगे और धागा पीछे लेके जाएंगे, ठीक है। ये देखिएगा इस तरीके से दो फंदे यहाँ पे स्लिप करेंगे, छः छः फंदों के मल्टीपल ये डिजाइन चलेगा। धागा अपनी तरफ लेके आएंगे, इस वाले फंदे को स्लिप करेंगे, दो फंदे आगे उल्टे बनाएंगे, एक और ये दो। इस वाले को स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे और दो फंदे स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे बीच में उल्टे बनाएंगे, एक और ये दो। इस वाले फंदे को स्लिप कर देंगे, धागा पीछे कर देंगे, दो फंदे स्लिप होंगे ऐसे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो आगे उल्टे बनाएंगे, धागा ये वाला फंदा स्लिप करेंगे, धागा पीछे कर देंगे, ये वाला एक एक्स्ट्रा रहेगा, ठीक है। इस तरीके से ये देखिएगा उल्टी साइड है और डिजाइन की सेकंड रो है। ये देखिएगा डिजाइन की सेकंड रो है और उल्टी साइड है। ये वाले फंदे को हमें स्लिप ही कर लेंगे, लेकिन किनारे का है तो कोई बात नहीं, इसके यहाँ आगे से ले लेंगे। इस वाले को भी हमें स्लिप करना है, धागा हमारा आगे रहना चाहिए। ये देखिएगा यहाँ से हम इसको और इन दोनों फंदों को, वाइट वालों को हमें उल्टा ही बनाना है, एक और ये दो, ठीक है। धागा आगे रहने देंगे, इस वाले फंदे को स्लिप करेंगे, धागा पीछे लेके आएंगे, इन दोनों को भी स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे, इस वाले फंदे को स्लिप करेंगे, इन दोनों फंदों को हम उल्टा बनाएंगे, सॉरी उल्टी साइड से सीधा बनाएंगे। इस वाले फंदे को स्लिप करेंगे, धागा पीछे लेके आएंगे, इन दोनों फंदों को स्लिप करेंगे, धागा आगे लेके जाएंगे, इस वाले फंदे को स्लिप करेंगे, इनको दोनों को सीधा बनाएंगे ऐसे, इस वाले फंदे को स्लिप करेंगे, धागा पीछे लेके आएंगे, दोनों फंदों को स्लिप करेंगे, धागा आगे लेके जाएंगे, इस वाले फंदे को स्लिप करेंगे, इन दोनों को सीधा बनाएंगे।
धागा पीछे इस वाले फन, सॉरी, धागा आगे रहने देंगे, इस वाले को स्लिप करेंगे इस तरीके से। और ये लास्ट फंदा हमारा। ये डिजाइन की सेकंड रो बन गई। अब ब्लू कलर से बनाएंगे, पूरी रो सभी फंदों को बनाएंगे, लेकिन सीधा बनाते हुए, ठीक है। पूरी रो बनाएंगे सभी फंदों को सीधा बनाते हुए ब्लू कलर से। चलिए बना लेते हैं पूरी रो। ये ऐसे, ये इस तरीके से डिजाइन की फोर्थ रो है और उल्टी साइड है। पूरी रो उल्टी साइड से उल्टी उल्टी बनाएंगे इस तरीके से। ये देखिएगा, ये डिजाइन की फिफ्थ रो है। फिफ्थ रो भी हम ब्लू कलर से निकालेंगे पूरी सीधी सीधी, ये इस तरीके से। ये डिजाइन की सिक्स्थ रो है और उल्टी साइड है। उल्टी साइड से इसको उल्टा उल्टा बना के ही कंप्लीट करेंगे। ये अब यहाँ पे हमारे वाइट कलर यूज हो गया और ये डिजाइन की सेवन्थ रो है। पहले वाला फंदा हम स्लिप करेंगे, ये तीन डिजाइन के हैं, ये भी हमारे इस बार फंदे स्लिप होंगे यहाँ पे, दो और ये तीन, ठीक है। वाइट वाला फंदा ये आगे लेके आएंगे और इस वाले फंदे को हमें स्लिप करना है। इन दोनों को इस बार हमें बनाना है, बीच वाले को एक और ये दो। इस वाले को स्लिप करेंगे, धागा पीछे कर देंगे, इन दोनों फंदों को भी स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ इस वाले फंदे को स्लिप करेंगे, सॉरी धागा ये देखिएगा दोनों उल्टे बनाए, ये वाला फंदा स्लिप होगा, धागा पीछे करेंगे, इन दोनों फंदों को स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, ये वाला फंदा स्लिप करेंगे, इन दोनों को बनाएंगे, इस वाले को स्लिप करेंगे, धागा पीछे कर देंगे, इन दोनों को भी स्लिप होंगे, धागा अपनी तरफ, ये वाला भी इस तरीके से, ठीक है। और ये लास्ट का ये ऐसा जाएगा। डिजाइन की एट रो है, उल्टी साइड है, धागा हम आगे रहने देंगे, इस वाले फंदे को स्लिप करेंगे, लेकिन थोड़ा सा चेंज करना होगा, यहाँ से लपेट के इस धागे को यहाँ से लेके आएंगे ऐसे, ठीक है। धागा पीछे, ये दोनों फंदे स्लिप होंगे, ये वाला भी स्लिप होगा, धागा आगे है, ये देखिएगा। इन दोनों फंदों को सीधा बनाएंगे, वाइट वालों को। जो वाइट फंदे हैं वो वाइट ही बनाएंगे, जो फंदे हमने स्लिप किए हैं उनको स्लिप करेंगे ऐसे, इन दोनों को भी स्लिप करेंगे, धागा पीछे, इसको भी स्लिप करेंगे, इनको वाइट बनाएंगे। सीधा बनाते हुए उल्टी साइड से डिजाइन की एट रो, इन दोनों को स्लिप करेंगे, धागा आगे, इसको भी स्लिप करेंगे, इसको दोनों को सीधा बनाएंगे, इस वाले फंदे को भी स्लिप करेंगे, इन दोनों को भी स्लिप करेंगे। ये लास्ट। ये देखिएगा यहाँ पर ये हमारी एट रो की डिजाइन बन के कंप्लीट हुई। जब ये एट एट रो हम बनाएंगे तो इस डिजाइन का कुछ लुक ऐसा आएगा। अगर आपको ये मेरा डिजाइन पसंद आया हो या आपको मेरे बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। वीडियो देखने के लिए थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।